हेलो एवरीवन, इस वीडियो में बात कर लेते हैं elin electronics की। क्विकली एनालिसिस देख लेते हैं। चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो स्टॉक में आप देख रहे होगे एक यहाँ पे भी अच्छी तेजी देखने को मिली, रिकवरी रही ओवरऑल आठ परसेंट के आसपास का मूव रहा है लास्ट सेशन में, और यहाँ कहीं अपन को हर्डल देखने को भी मिला है। अब हर्डल क्यों बना पहले वो देख लेते हैं। आप ये पूरा जोन देखें यहाँ पे तो ये हर बार इस लेवल के आसपास प्रॉफिट बुकिंग होती है, यहाँ भी हुई है, ये पूरे जोन में प्रॉफिट बुकिंग हो जाती है। दिस इज द रीजन कि 181 के आसपास अपन को सेल ऑफ देखने को मिला, यहाँ कहीं क्लोज हुआ 185 तक गया था। बट जो इंपॉर्टेंट है कि स्टॉक में एक रेंज बनना शुरू हो गई है, कन्वर्जेंस का चैनल है। यहाँ पे देखें तो नीचे से अभी जल्दी से ही स्टॉक ने रिकवरी दिखाई और फिर यहाँ कहीं तक के आंकड़े फिर से दिखाएगा 191 पे। अगर यहाँ नहीं निकलता है, नियर breakout है, नहीं निकलता है तो पुल बैक फिर से रहेगा थोड़ा सा, बट कोशिश है स्टॉक की पूरी निकलने की। अब पुल बैक की बात इसलिए कर रहा हूँ मैं क्योंकि अगर आप आरएसआई पर नजर डालें तो ओवरबॉट जोन में एंट्री ले चुका है, और यहाँ पे अगर इसके पहले भी आप देखें तो जब भी ओवरबॉट जोन को टच किया है हर बार फॉल आता है, ज़्यादा स्टे नहीं कर पाता ये ओवरबॉट जोन में, इसीलिए मैं बोल रहा हूँ। तो अगर यहाँ नहीं निकलता है तो स्टॉक फिर से पुल बैक बनाएगा, तो उसके लिए तैयार रहिएगा। यहाँ पे ईएमएस काफ़ी नीचे छूट चुके हैं ऑलरेडी, इनके ऊपर चल रहा है स्टॉक और सपोर्टिव हैगा। बट जो इंपॉर्टेंट है कि वीकली टीएफ पे क्या सीन है। वीकली टीएफ पे जब आप नज़र डालते हैं तो आरएसआई में यहाँ पे देखेंगे तो बहुत गैप है अभी ऊपर। स्टॉक ने एक बुलिश मूव दिखा दिया है, अभी से नहीं, ये मार्च से चलना शुरू हुआ है और ओवरऑल स्टॉक 181 के आसपास आ गया। अब यहाँ पे एक पुल बैक के बाद डेफिनेटली स्टॉक तेजी दिखाएगा और target अपन को 200 के प्लस देगा। काफी लंबे टाइम से इस रेंज में फंसा है स्टॉक, अब डेफिनेटली कोई अपन को बड़े मूव दिखेंगे। तो वीकली टीएफ पे भी अगर आप देखते हैं तो स्टॉक नियर टर्म में अपन को यहाँ कहीं एक breakout देने की पूरी पूरी संभावनाएं बनती हैं 195 के आसपास। यहाँ कहीं अपना breakout लेवल रहेगा 194, 195 सस्टेन करता है नियर टर्म में तो बड़ा हर्डल है 200 का। तो अगर ऊपर की दिशा के लिए कोई बड़ी बाय है तो 200 के बाद ही रखिएगा, क्योंकि यहाँ से स्टॉक अभी चलेगा ज़रूर, बट इंपॉर्टेंट है कि आप यहाँ 200 का लेवल तो देख लें पहले। यहाँ से अगर रिवर्स आ रहा है तो फिर आपको ये कहीं ना कहीं रिटर्न भी बिगड़ सकते हैं, इसीलिए तो नियर टर्म में 200 का साइकोलॉजिकल लेवल सस्टेन करता है तो वीकली टीएफ बुलिश ऑलरेडी हो ही रहा है, आल डेली अपना बुलिश हो रहा है, तो यहाँ एक माइनर पुल बैक के बाद फिर एक तेजी देखने को डेफिनेटली मिल सकती है। तो अगर पुल बैक रहता है तो वो आपके लिए अच्छी एंट्री रहेगी, मे बी 175, बिकॉज साइकोलॉजिकल लेवल है और यहाँ से फिर आपके लिए कुछ target अच्छे देखने को मिल सकते हैं। तो नियर टर्म में यहाँ पे डेफिनेटली स्टॉक अब breakout देने के लिए तैयार है। बात कर लें कि स्टॉक के नतीजे क्या कैसे रहते हैं। यहाँ पे आप देखें तो सेल्स इस बार 277 सीआर की नहीं, लास्ट टाइम 268, तो इजाफा रहा है सेल्स में। ऑपरेटिंग प्रॉफिट 12.4 सीआर करा, लास्ट टाइम 8.84, तो यहाँ भी इजाफा देखने को मिला ऑपरेटिंग प्रॉफिट। इंटरेस्ट इस बार लास्ट टाइम से थोड़ा सा कम हुआ, इस बार 2.15 सीआर करा, लास्ट टाइम 2.55 सीआर था। डेप्रिसिएशन यहाँ पे बढ़ गया 7.47, लास्ट ईयर 5.86। अदर इनकम इस बार राइज हुई है 2.32 CR, last time 1.84 CR. Profit before tax 5.10 CR करा, लास्ट टाइम ये 2.27, तो यहाँ पे प्रॉफिट बिफोर टैक्स अपना अच्छा रहा है, डबल ही रहा है ऑलमोस्ट। और नेट प्रॉफिट इस बार 3.54 सीआर, लास्ट टाइम 1.60 सीआर का। ईपीएस बढ़ के 0.71 कर रुपीज़ का हो गया। एफ I I ने अपने स्टेक हल्के से कम करे हैं, डी I I ने अपने भी थोड़े से कम किए हैं, बट ओवरऑल इतना बुरे रिजल्ट नहीं है, स्टेक ऊपर नीचे होते रहते हैं। पीर कंपैरिजन में स्टॉक नई है, लिस्टेड है, आर ओ सी अभी पाँच परसेंट का रहा है, हालांकि क्वार्टरली जो प्रॉफिट ग्रोथ है वो एक सौ इक्कीस परसेंट से चल रही है। तो ये सारी चीज़ें सही देखने को मिल रही हैं। तो हालांकि जो लोग स्टॉक में काफ़ी लंबे टाइम से फंसे हैं, क्योंकि स्टॉक जब यहाँ पे लिस्टेड हुआ था उसके बाद कंसिस्टेंट फॉल देखने को मिले टू फोर्टी फाइव से, तो नियर टर्म में स्टॉक ब्रेकआउट देता है तो डेफिनेटली टू फोर्टी फाइव की रेंज की दिशा में चलते हुए नजर आने वाला है। आई होप यहाँ पे मैंने सारी चीज़ें क्लियर कर दी हैं। यहाँ पे ई एम एस उतने ज़्यादा हैं नहीं, क्योंकि आप देखें रिसेंटली ही लिस्टेड, लिस्टेड हुआ अपना स्टॉक यहाँ दिसंबर में, तो यहाँ पे अभी टू हंड्रेड ई एम ए हालांकि अपन को देखने को नहीं मिल रहा है, बट डेली टी एफ पे अपन को कुछ चीज़ें यहाँ देखने को मिलेंगी, वो वीकली टी एफ था। तो यहाँ पे फिलहाल संभावनाएं हैं अपनी कि दो सौ निकलता है तो संभावनाएं हैं कि ऊपर की दिशा मिलती हुई नजर आएगी। सपोर्ट की बात कर लें उसके पहले एक चीज़ और बता दूं कि मैं मार्केट आवर्स में लाइव भी रहता हूं, मंडे टू फ्राइडे सुबह दस बजे से एक बजे तक और शाम नौ बजे। तो प्लीज़ अपनी QUERIES वहाँ क्लियर कर लिया करिए, लाइव इंटरेक्शन बहुत अच्छा होता है और काफ़ी कुछ सीखने को भी मिलता है। नियर टर्म में आप देखें कि अपने जो स्ट्रॉन्ग सपोर्ट रहेगा स्टॉक में, बाय एनी मीन्स कोई पुल बैक बनता है अगर नेक्स्ट सेशन में तो वन सेवेंटी सेवन, उसके बाद वन सेवेंटी फाइव और फर्दर इन द लाइन अगर स्टॉक और वीक होता है तो ये वन सिक्सटी सिक्स, ये कुछ अपने सपोर्ट रहने वाले हैं। ये सपोर्ट हो गए और ये सारे रेजिस्टेंस। तो आई होप यहाँ पे मैंने आपको elin electronics अच्छे से बता दिया। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। This is me Shubham Yadav signing off.